इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आप Home Screen Layout On या फिर Off कैसे कर सकते हैं फिलाल मेरा Home Screen Layout On है इसे बंद करने के लिए क्या करते हैं पहले समझते हैं Home Screen Layout से होता क्या है देखिए ये तो देखिए Home Screen पर कुछ Applications हैं मैंने Add किये हुए ठीक है और यहाँ पर क्लिक करके मैं सभी Applications की तरफ जाता हूँ जैसे कि आप देखिए यहाँ पर यह Instagram है इस पर Hold करके मैं इसे Add करने की कोईशिस करता हूँ आपका ठीक है इसे बंद करोगे तब ही आप यहाँ पर इसको Add कर पाओगे ठीक है तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं Samsung Smartphone में इसे कैसे Add कर सकते हैं उसके बाद MI का Smartphone है और इसके बाद किसी भी Smartphone में इसे आप On या Off कैसे कर सकते हैं आपको दोनों यानि सभी में आपको इस Steps आपको बताने वाला हूँ वीडियो को अंड तक देखते हैं लेकिन उससे पहले वीडियो को लाइक कर दीजे और चैनल पर नई है तो चैनल को सबस्क्राइब करना बिल्कुल फ्री है तो चलिए सबसे पहली बात करते हैं Samsung smartphone की यह trick काफी smartphone में work कर सकती है आपको करना क्या है आपको यहापर देख सकते हो बीच में कोई भी खाली जगह है बल्कुल देख सकते हो यहापर खाली जगह है इस पर आपको थोड़ा सा hold करना है यहापर थोड़ा सा hold करोगे यहापर देखे लिखा हुआ आगया home skin setting आप देख सकते हो आप पर home skin setting आ गया है इस पर आप click करोगे तो यहापर आपको देख सकते हो नीचे lock home skin layout यह आपका enable है इसका मतलब है आपने home skin layout को lock कर दिया है lock home skin layout उसके बाद कोई भी application add नहीं कर पाओगे आप home skin पर ठीक है इसे बंद करोगे न तो फिर आप कर पाओगे उसके बाद नीचे एक और option है add apps to home skin इसको on connection से क्या होता है आप कोई भी application play store वगयरा से install कर लेते हो तो वो automatically add हो जाता है वहाँ पर अगर automatically add नहीं हो आप manually कर पाएं तो इस तरह से आप setting आप रख सकते हो ठीक है तो देख सकते हो हमने यहां से lock home screen layout इसे बंद कर दिया है उसके बाद हम जो है यहां से home screen पर आ जाते हैं और कोई भी application add करेंगे तो वो हो जाएगा जिसे Instagram देखिए यहां पर enable हो चुका यह highlight हो गया है add to home इस पर हम क्लिक करते हैं तो देखिए यहां पर आ गया है आप देख सकते हो home screen पर यहां पर आ गया है ठीक है आप इस तरह से कर सकते हो अब बात करते हैं जो Redmi की smartphone है यानि MIK वगरा के बहुत से smartphone में कुछ इस तरह से mobile होते हैं उनमे add करने के लिए आप देख सकते हैं यहां पर recent का button होता है ठीक है आप recent के button पर थोड़ा दबाई रखोगे एक second के लिए तो इस तरह से option आ जाएगा और यहां से आप इसको layout को बंद कर सकते हो ओके अब बात करते हैं सभी smartphone में कोई सभी smartphone हो उसमें आप इसे क इसके भीचतर देखें आप छोट-छोटे अच्छनों में आपके दिखाई दे रहा होगा home screen भी लिखा हुआ रहा है ठीक है चलिए आपको इस display पर क्लिक करना होगा जैसे आप display पर क्लिक करते हो यहां पर आपको थोड़ा नीचे में करके दिखा देता हूं यहां पर आपको यहां पर सेटिंग्स पर क्लिक करना है ठीक है आपको इस सर्च पर क्लिक करना है यहां से आप लेख सकते हो home skin layout चलि मैं आपको दिखा दिता हूं यहां पर आप इस तरह से लिख सकते हो home skin layout इससे भी आप इसको search कर सकते हो जल्दी से आपको मिल जाएगा यह option देखने को ठीक है वैसे तो आपको यह display में मिल जाता है feature अगर उसके बाद भी आपको यह दिखा ही नहीं दे रहा है तो आप जल्दी से यहां से search कर सकते हो home skin layout ठीक आप इस पर click करोगे तो जैसे मैं आपको बताया था आप वहीं पर आ जाओगे नीचे आप देख सकते हो यहां पर लिखा हो आ जाता है home skin आप इस home screen पर click करके इस settings को यहां से lock home skin layout को on या फिर off कर सकते हैं राइट उमीद आपक अगर वीडियो पसंदें वीडियो को like and share कर दीजगा lock home skin आपके screen पर दो वीडियो और सो हो रही है जो की काफी ज्यादा helpful है इन वीडियोस को भी ज़रू देखना